अमेरिका में राष्टपती चुनाओं में ट्रम्प की जीत से जहां टेक अरबपती एलन मस्क खुशी से फूले नहीं समा रहे तो वहीं दूसरी तरफ एलन मस्क की बेटी ट्रम्प की जीत से उतनी ही खफा है यहां तक उन्होंने अब अमेरिका चुड़ने तक की बात कह दी है जी हां एलन मस्क की ट्रांस बेटी विविएन जैना विलियंस ट्रम्प की जीत से खुश नहीं है यही कारण है कि विविएन जैना ने ये एलान कर दिया कि अब वो अमेरिका में नहीं रहना चाहती अमेरिकी राष्टपती चुनाओ के नतीजों के बाद सोशल मीडिया साइट फ्रेड्स पर जेना विलियम्स ने एक पोस्ट भी शेयर की जेना ने पोस्ट में कहा मैं कुछ समय के लिए ये सोचती थी लेकिन कल इसकी पुष्टी हो गई जेना ने कहा कि भले ही ट्रंप चार सालों के लिए पतपर है भले ही ट्रांस विरोधी नियम भी लागू ना हूँ जिन लोगों ने स्वेच्छा से इसके लिए मतदान किया है वो जल्व ही बदलने वाले नहीं है आपको बता दे कि एलन मस्की ट्रांस बेटी अपने पिता से दूर रहती है सेक्स चेंज ओपरेशन के बाद से ही दौनों के बीच रिष्टों में काफी दरार आ गई थी आलम यह है कि दौनों कभी एक दूसरे से बात तक नहीं करना चाहते हैं खुद जैना विल्सन ही कई इंटर्व्यू में अपने पिता पर अलग अलग तरहे के आरूप भी लगा चुकी हैं बता दे कि जैना विल्सन मस्क की पहली पतनी जस्टिन विल्सन से हुए छे बच्चों में से एक है उसने 2022 में कानूनी तोर पर अपना नाम बदल लिया एलन मस्क ने बार-बार उनके फैसले के लिए वोक माइंड वाइरस को दूशी ठहराया और कहा कि वो उसके लिए मर चुकी है वहीं विवियन ने अपने पिता को ठंडा और क्रूर बताया उसने दावा किया कि अरब पती पिता बच्पन से ही उसके स्त्री वाले गुणों के कारण परिशान था जैना विल्सन का जन्म साल 2004 में एलन मस्क और जस्टिन विल्सन के यहां हुआ था जैना का उस समय नाम जैवियर अलेक्जेंडर मस्क रखा गया था एलन मस्क ने साल 2000 में उसकी मा से शादी की जो साल 2008 में खत्म हो गई थी जैसे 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 जैना बड़ी होने लगी तो उन्हें अपने पिता एलन मस्क के LGBTQ को लेकर विचारों से दिक्कत होने लगी साल 2016 में जैना विलसन ने पहली बार अपनी आंट को मेसेज करके बताए कि वो ट्रांस है और उन्होंने अपना नाम जैना रखा हुआ है लेकिन ये बात उनके पिता को नहीं बताए इसके बाद साल 2022 में वो समय था जब जैना विलसन ने अपना सेक्स चेंज करने के बाद सारुजनिक तोर पर ये एलान कर दिया कि अब वो अपनी पुरानी पहचान के साथ नहीं रहना चाहती उनका कहना था कि वो किसी भी रूप में अपने जैविक पिता के साथ नहीं रह सकती और नहीं उनसे कोई रिष्टा रखना चाहती है वहीं अब एक बार फिर से वो चर्चा में हैं उन्होंने टरंप के चीज से नाराज़की जाहिर की और अमेरिका छुणने तक का एलान कर दिया NBT Online की रिपोर्ट